नमस्कार दोस्तों, REET के लिए सामाजिक अध्ययन एनसीईआरटी प्लस आरबीएसई के पैटर्न पर आधारित हम देख रहे थे राजस्थान कला संस्कृति। REET लेवल फर्स्ट व लेवल सेकंड दोनों ही भर्तियों के लिए ये क्लासें इंपॉर्टेंट रहेगी दोस्तों। आज कला संस्कृति का हमारे नेक्स्ट टॉपिक रहेगा, वो रहेगा भाषा एवं साहित्य। दोस्तों टॉप 101 महत्वपूर्ण प्रश्न आज की इस क्लास में भाषा और साहित्य से रिलेटेड आपको देखने को मिलेंगे। एक बार सभी साथी वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी है वो चैनल को सब्सक्राइब करें। बाकी की क्लासें अगर आप अटेंड करना चाहते हैं तो आप जाइए राजस्थान REET राजस्थान कला संस्कृति प्रश्नोत्तरी ग्रुप जो प्लेलिस्ट बनी हुई है वहां पर सभी की सभी क्लासें आपको मिल जाएगी दोस्तों। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, कौन सा ग्रंथ पंडित विश्वेश्वर विश्वेश्वर नाथ रेऊ द्वारा नहीं लिखा गया है? इनमें से कौन सा ग्रंथ है जो पंडित विश्वेश्वर नाथ रेऊ का नहीं है दोस्तों? तो देखिए यहां पे काइंस ऑफ मारवाड़ है, इतिहास निम्बाज ये ग्रंथ नहीं है, ब ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, वेदक सार तथा पूजा पद्धति पुस्तकों की रचना किसने की थी? ये लगभग मैं 50 से 60 क्वेश्चन आपके साहित्य से रिलेटेड लेकर आया हूं, जो ऐसे क्वेश्चन होंगे जिनमें से बहुत क्वेश्चन आप पहली बार पढ़ेंगे और एग्जाम में वैसे ही क्वेश्चन मिलते हैं जो आप पढ़कर नहीं जाते हैं, तो इसलिए इंपॉर्टेंट क्लास है, जरूर इसको अटेंड करें। तो वेदक सार व पूजा पद्धति पुस्तकों की रचना किसने की थी मित्रों? किसने की थी? जोरावर सिंह ने। ऑप्शन स यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन आ रहा है, राग मंजरी व रागमाला जैसे प्रसिद्ध संगीत ग्रंथों के रचयिता कौन थे? रागमाला व राग मंजरी इनके कौन थे? पुंडरीक विट्ठल थे। ऑप्शन एस सही रहेगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार देखिए, सत्तरवीं शताब्दी की रचना राज प्रशस्ति महाकाव्य के रचयिता है। कौन है दोस्तों राज प्रशस्ति महाकाव्य के रचयिता? रणछोड़ भट्ट है। सही ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पांच देखिए, राजस्थान के विख्यात इतिहासकार जो एक समाज सुधारक भी थे, चांदकरण सार, मानकरण शारदा, हरविलास शारदा, सी एफ वाल्टेर या जमनालाल बजाज, कौन थे इनमें से? हरविलास शारदा थे। ऑप्शन बी यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चलिए छह के अंदर, शिल्प शास्त्री मंडन द्वारा रचित ग्रंथ रूप मंडन का संबंध किस विषय से है? तो बात हो रही है रूप मंडन है वो किस विषय से जुड़ा हुआ है? रूप मंडन मूर्ति कला से जुड़ा हुआ है। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, कवि राजा श्यामल दास कवि राजा श्यामल दास व पुरातत्ववेत्ता मुनि जिन विजय का जिस जिले में जन्म हुआ वह जिला है। कहां पर हुआ था इनका जन्म? सबसे इंपॉर्टेंट रहते हैं कवि राजा श्यामल दास। यहां से क्वेश्चन बन सकता है एग्जामों के अंदर। जन्म इनका हुआ था मित्रों भीलवाड़ा जिले के अंदर। कवि राजा श्यामल दास, देखिए मित्रों भीलवाड़ा जिले में इनका जन्म हुआ। कवि राजा, इनकी कविराज या कविराजा क्या इनकी उपाधि है। अब क्वेश्चन आ सकता है कि कवि श्यामल दास को कविराज की उपाधि किसने दी? तो मेवाड़ के महाराणा थे सज्जन सिंह। मेवाड़ के महाराणा सज्जन सिंह ने यह उपाधि दी थी इनको। दूसरा क्वेश्चन बन सकता है कि कवि राजा श्यामल दास की प्रमुख कृति कौन सी है? प्रमुख कृति का नाम है वीर विनोद। जो क्वेश्चन मैंने नहीं लिए इनके अंदर और उनसे रिलेटेड अगर क्वेश्चन बने तो वो आपके सामने ये रख रहा हूं दोस्तों। इसके अलावा चार खंडों में रचित ये वीर विनोद ग्रंथ है। इस पर ब्रिटिश सरकार ने कैसर ए हिंद की भी उपाधि इनको दी थी दोस्तों, कैसर ए हिंद की उपाधि। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर आठ है, मेवाड़ में गुहिल वंशीय राणाओं की वंशावली किस रचना में मिलती है? गुहिल वंशीय राणाओं की जो वंशावली है वो किसके अंदर मिलती है? खुमान रासो के अंदर। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, बन सकता है एग्जाम के अंदर। खुमान रासो के अंदर मेवाड़ के गुहिल वंशीय राणाओं की जो वंशावली है वो दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नौ है, बिहारी द्वारा रचित बिहारी सतसई में कितने दोहे संग्रहित है? जो बिहारी सतसई है उसके अंदर दोहे कितने? सात सौ तेरह दोहे हैं। ऑप्शन एस सही रहेगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस है, गुणरूपक नामक ग्रंथ के रचयिता है। गुणरूपक नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? केशवदास ने की थी। किसने की थी? केशवदास ने। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, आखिरी आवाज ग्रंथ है आखिरी आवाज के रचयिता है। आखिरी आवाज के रचयिता कौन है मित्रों? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। राघे राघव कौन है? डॉक्टर राघे राघव। ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, कुचमादी आखर ग्रंथ के लेखक है। कुचमादी आखर ग्रंथ है, इसके लेखक है रामेश्वर दाल श्रीमाली। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चलिए तेरह की ओर, प्रसिद्ध राग उपन्यास राग दरबारी के लेखक, राग दरबारी के लेखक है श्रीलाल शुक्ल। कौन है मित्रों? श्रीलाल शुक्ल है। क्वेश्चन नंबर चौदह में चलिए, कयूटिनीज इन राजपुताना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है ये। कयूटिनीज इन राजपुताना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। तो कयूटिनीज इन राजपुताना के लेखक कौन है? I T Pritchard है दोस्तों। ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, निम्न में से किस राजपूत शासक द्वारा नेहा तरंग रचित है? नेहा तरंग ग्रंथ के रचयिता कौन है? कौन है मित्रों? राव बुद्ध सिंह है। पंद्रह में द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह में चलिए, कवि सूर्यमल मिश्रण ने अपनी पुस्तक वीर सतसई किस भाषा में लिखी है? सूर्यमल मिश्रण की यहां पर बात हो रही है। तो चलिए मित्रों, सूर्यमल मिश्रण है, इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आते हैं। तो पहले तो इसका उत्तर बता दूं आपको, डिंगल भाषा में लिखी गई है वीर सतसई। अब आगे देखिए, इनके अलावा इनकी जो मुख्य पुस्तकें हैं उनके अंदर देखिए वंश भास्कर है, वंश भास्कर है इनकी, वीर सतसई हमने देख ली दूसरी। तीसरी देखिए तो सती रासो है, सती रासो ये इनकी कृति है मित्रों। इनके अलावा इनके धातु रूपावली, धातु रूपावली, धातु रूपावली है इनकी। इनके अलावा हम बात करें तो राम रंजाट, राम रंजाट भी इनकी है दोस्तों। अब यहां पर बात आ जाए दोस्तों कि जो सूर्यमल मिश्रण है इनका जन्म कब हुआ था, ये क्वेश्चन आया हुआ है, 1815 के अंदर हुआ था। कब हुआ था? 1815 के अंदर इनका जन्म हुआ दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, सुप्रसिद्ध कायाबेली ग्रंथ की रचना किसने की? सुप्रसिद्ध कायाबेली ग्रंथ है, उसकी रचना किसने की मित्रों? यह भी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है। तो किसने की थी? किसने की थी सुप्रसिद्ध कायाबेली ग्रंथ की रचना? विजयदान देता ने की थी, विजयदान देता ने दोस्तों। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर आ रहा आपका अठारह, निम्नलिखित में से कौन सा महाराणा कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ नहीं है? महाराणा कुंभा का यहां पे ग्रंथ कौन सा नहीं है? संगीत राज है, रसिक प्रिय है, सुधा प्रबंध है, प्रसाद प्रासाद मंडन, ये नहीं है। द ऑप्शन यहां पे सही रहेगा आपका। ये बाकी जो तीनों के तीनों ग्रंथ है वो किनके हैं? महाराणा कुंभा के है दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित लेखकों में से कौन एक ए हिस्ट्री ऑफ राजस्थान के लेखक है? हिस्ट्री ऑफ राजस्थान के लेखक कौन है मित्रों? रीमा हुजा है। ऑप्शन ए सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्नलिखित में से राजस्थान भाषा के किस लेखक को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2015 प्रदान किया गया?
साहित्य अकादमी पुरस्कार 2015 किनको? मधु आचार्य, मधु आचार्य को। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर 21 है, कवि राजा श्यामल दास, श्यामल दास द्वारा रचित लिखित प्रसिद्ध इतिहास ग्रंथ का क्या नाम है? बताया था मैंने, क्या नाम है? वीर विनोद है। ऑप्शन बी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22 है, चेतावनी राज चुंगटिया नामक रचना किस क्रांतिकारी द्वारा रचित की गई है? चेतावनी राज चुंगटिया किनकी है ये रचना? ये रचना है केसरी सिंह बारहठ की। किनकी है? केसरी सिंह बारहठ। जन्म मेवाड़ राज्य के सुन्याणा गांव में, सुन्याणा गांव है मेवाड़ राज्य का, वहां पर इनका जन्म हुआ था। इनकी चेतावनी रा चुंगटिया है, रूठी रानी रचना है, दुर्गादास चरित इनकी रचना है, राज सिंह चरित इनकी रचना है, प्रताप सिंह चरित इनकी रचना है, ये सभी इनकी ही रचना है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं तेईस की ओर। करणी शतक, चुंडा शतक और हाड़ी शतक जैसी पुस्तक किसने लिखी? ये सभी पुस्तकें लिखी थी नाथू सिंह महियारिया, महियारिया के द्वारा लिखी गई है करणी शतक, चुंडा शतक, हाड़ी शतक दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, तीड़ो राव अलेकू हिटलर पुस्तकों की रचना किसने की थी? इनकी रचना की थी विजयदान देता ने। किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विजयदान देता ने इनकी रचना है जो की थी दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर है 25, विजयपाल रासो नामक ग्रंथ की रचना किसने की? विजयपाल रासो नामक नल सिंह ने की थी इसकी। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 26 है, प्रबंध कोश नामक पुस्तक का लेखक, प्रबंध कोश का राजशेखर है। ए ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 27 देखिए, जुगलमेन चरित्र की रचना किसने की? जुगलमेन चरित्र की रचना की थी करसन दास पयहारी ने, जुगलमेन चरित्र की। क्वेश्चन नंबर 28 है, early Chauhan dynasties, early Chauhan dynasties है ये लिखी किनके द्वारा लिखी गई? दशरथ शर्मा के द्वारा लिखी गई। क्वेश्चन नंबर 29 देखिए, आईना ए अकबरी के रचयिता कौन है? आईना ए अकबरी के रचयिता कौन है? अबुल फजल है। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन 30 है, हमीर रासो एवं हमीर काव्य के रचनाकार, हमीर रासो एवं हमीर काव्य के रचनाकार सारंगधर। कौन है? हमीर रासो व हमीर काव्य के रचनाकार सारंगधर है। क्वेश्चन नंबर 31 देखिए, किस रासो साहित्य में अलवर की स्थापना का विवरण है? कौन सा रासो साहित्य है जिसमें अलवर जो राज्य है उसकी स्थापना का विवरण मिलता है दोस्तों प्रताप रासो के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर देखिए आप बत्तीस, दरकत पर टंगी रोटी, दरकत पर टंगी रोटी इस कृति के रचनाकार कौन है? दरकत पर टंगी रोटी के रामकुमार ओझा है। ऑप्शन ए सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तैतीस है, निम्न में से कौन सी रचना जिनराज सूरी की नहीं है? जिनराज सूरी की शालिभद्र रासो है, रास है, रास केलारा ये नहीं है, गज सुकुमाल रास है, कयवत्रा रास है। ऑप्शन बी यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, नर्ते रत्न कोश की रचना किसने की? नर्ते रत्न कोश की रचना किसके द्वारा की गई मित्रों? कुंभा के द्वारा। ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, राजपूत जीवन संध्या उपन्यास लिखा, राजपूत जीवन संध्या नामक उपन्यास रमेश चंद्र दत्त ने लिखा था। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, वीरवाण का रचनाकार कौन है? वीरवाण का रचनाकार बादर ढाडी। कौन है मित्रों वीरवाण का रचनाकार? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। वीरवाण का रचनाकार है Badar Dhadi. Next question, question number देखिए आप सैंतीस, पद्मावत किसके द्वारा लिखी गई? पद्मावत मलिक मोहम्मद जायसी, सभी को पता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके लिए। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, नागानंद रत्नावली एवं प्रियदर्शिका के लेखक थे। नागानंद है, रत्नावली है, प्रियदर्शिका है, इनके लेखक कौन थे? हर्षवर्धन थे। द ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, महाराणा कुंभा द्वारा लिखित संगीत ग्रंथ कौन सा है? कुंभा ने कौन सा संगीत ग्रंथ लिखा था? संगीत राज लिखा था। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चालीस है, राग मंजरी के लेखक कौन है? राग मंजरी के लेखक पुंडरीक विट्ठल है मित्रों। राग मंजरी के लेखक पुंडरीक विट्ठल, ऑप्शन ए यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, आगी बाण के लेखक कौन है? आगी बाण के लेखक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है ये भी, जे नारायण व्यास, स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस देखिए, लिलन, लिल्टास के लेखक है, ये सिंपल क्वेश्चन, लिल्टास के लेखक कन्हैयालाल सेठिया। कौन है मित्रों? कन्हैयालाल सेठिया। जन्म कहां पर हुआ था, कब हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस में। कहां पर? सुजानगढ़ कस्बे में, जो वर्तमान चूरू जिले में आता है दोस्तों।
अब यहाँ पे कन्हैयालाल सेठिया है, इनकी जो मुख्य कृतियां हैं उनके अंदर धरती दोहरारी है, पातल और पीतल है, शब्द है। ये शब्द इस प्रकार है, शब्द रचना इस प्रकार शब्द है ये। इनके अलावा निर्ग्रंथ भी इनकी है, लिल्टास हमने देख ली, मिंजर देख ली, अगोरी काल देख ली, मायड़ रोहेलो, ये सभी रचनाएं हैं जो कन्हैयालाल सेठिया की ही है। आगे चलिए, राजस्थानी हिंदी संक्षिप्त शब्दकोश के संपादक कौन थे मित्रों? पद्मश्री सीताराम लालस थे। ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, राजस्थान में जन्मे प्रसिद्ध संस्कृत कवि थे कौन थे? माघ। हर्षवर्धन, कालिदास, बाणभट्ट, माघ, इनमें से माघ थे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, नैणसीरी ख्यात किस भाषा में लिखी गई है? नैणसीरी ख्यात राजस्थानी भाषा के अंदर लिखी गई है। क्वेश्चन है आपका छियालीस, पीतल द्वारा डिंगल भाषा में लिखे गए ग्रंथ है कौन है? कौन सा है मित्रों? पीतल द्वारा डिंगल भाषा में लिखा गया ग्रंथ। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए, बताइए। यहां पर देखिए गंगालेरी है, वेली कृष्ण रुक्मणी री है। The option A व ब दोनों यहां पे सही रहेगा आपका। क्वेश्चन नंबर सैतालीस, जयसिंह सूरी लेखक थे। जयसिंह सूरी लेखक थे, किनके लेखक थे जयसिंह सूरी? हमीर मद मर्दन के। ऑप्शन ए सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, राग चंद्रिका किसके द्वारा रचित है? राग चंद्रिका के लेखक कौन है मित्रों? द्वारकानाथ भट्ट। द्वारकानाथ भट्ट है। ऑप्शन ए सही रहेगा। क्वेश्चन उनपचास है, एकलिंग महात्म्य किस भाषा में लिखा गया है? एकलिंग महात्म्य कौन सी भाषा के अंदर है? संस्कृत भाषा के अंदर। ऑप्शन बी सही रहेगा। फिफ्टी क्वेश्चन है, आधुनिक राजस्थान का निर्माणकर्ता किसे कहा जाता है? आधुनिक राजस्थान का निर्माणकर्ता इनमें से किनको कहा जाता है? जय नारायण व्यास, विजय सिंह पथिक, मोहनलाल सुखाड़िया, भोगीलाल पांड्या। भोगी मोहनलाल सुखाड़िया को। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, रसिक प्रिया नामक जो ग्रंथ है वो किस शासक के द्वारा लिखा गया है? रसिक प्रिया के रचनाकार राणा कुंभा थे। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बावन है, शिशुपाल वध का लेखक था। शिशुपाल वध का लेखक कौन था मित्रों? माघ था। शिशुपाल वध का माघ था, संस्कृत कवि था और भीनमाल का था ये, तो भीनमाल का माघ, ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तिरपन देखिए, पृथ्वीराज विजय के रचयिता, पृथ्वीराज विजय के रचयिता जयानक। कल हमारी कक्षा नौ आरबीएससी प्लस एनसीईआरटी बेस पर जो क्लासें हो रही है राजस्थान अध्ययन की, कक्षा नौ के महत्वपूर्ण प्रश्न देखे थे, वहां पर यह क्वेश्चन आया था आपके।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौपन है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ कुबा की रचना नहीं है? रसिक प्रिया है, सुधा प्रबंध है, नृत्य रत्न कोश है, कलानिधि नहीं है। द ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा आपका। और कुंभा के जो ग्रंथ है यहाँ से क्वेश्चन भी एग्जामों के अंदर बहुत बार आते रहते हैं दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट के अंदर क्वेश्चन आ रहा आपका पचपन, चार बांस बत्तीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण विरोध थी किनकी थी? ये, ये थी चंद्रबरदाई की। सह ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, रसिक रत्नावली के लेखक कौन थे? ये भी कक्षा नाइन के राजस्थान अध्ययन में कल आया हुआ क्वेश्चन है। रसिक रत्नावली के कौन थे? नागरीदास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुपासना चरित्रम है क्या? मित्रों यहां पर आप सभी साथियों को मैं बता दूं कि अगर आप राजस्थान अध्ययन की जो कक्षा अनुसार कक्षा छह से बारह तक की तैयारी करना चाहते हैं तो सभी क्लासों की अलग अलग क्लासें हैं, वो आपको मिल जाएगी प्लेलिस्ट के अंदर। रही बात प्रश्नों की, तो प्रश्न हैं जो कक्षा छः, कक्षा सात, कक्षा आठ, कक्षा नौ के हमने देख लिए हैं। कक्षा दस के आज हमारे रहेंगे रात नौ बजे। नेक्स्ट है, हुण गोरी किण पीवरी, हुण गोरी क्यों किण पीवरी नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है मित्रों? कौन है? यागवेंद्र शर्मा चंद्र, जिनको चंद्र की उपाधि दी गई है, यागवेंद्र शर्मा। ये यागवेंद्र शर्मा से रिलेटेड क्वेश्चन भी आया हुआ है। देखिए मित्रों, इनका जन्म हुआ था बीकानेर के अंदर। कहां पर? बीकानेर में। कब? 1932 के अंदर इनका जन्म हुआ था। इनकी जो एक मुख्य रचना है जिससे क्वेश्चन आया था वो था जमारो। जमारो है वह लेखक व रचयिता कौन है? जमारो एक कहानी संग्रह है मित्रों, और लेखक कौन है उसके? यागवेंद्र या यादवेंद्र शर्मा, जिनको चंद्र की उपाधि दी गई है, वो ही है दोस्तों। इनके अलावा जोग संजोग है इनका, चांदा सेठानी इनका है, एक और मुख्यमंत्री इनका है, तासरो घर इनका है, एक नाटक पर आधारित है तासरो घर, मिट्टी का कलंक इनका ही क्या है ग्रंथ है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उनसठ है, अमृत पुत्र नामक ग्रंथ के रचयिता है। अमृत पुत्र नामक जो ग्रंथ है उसके रचयिता कौन है मित्रों? आनंद शर्मा। ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर साठ है, रजियारा सोरठा ग्रंथ के रचयिता, रजियारा सोरठा किसने लिखा? कृपाराम ने लिखा। ऑप्शन स सही रहेगा। क्वेश्चन इकसठ देखिए, इकसठ नंबर क्वेश्चन है, राजस्थानी भाषा के विद्वान वह राजस्थानी में रामायण के रचयिता है। तो राजस्थानी भाषा के विद्वान व राजस्थानी में रामायण के रचयिता कौन है मित्रों?
संत हनुवंत किंकर, संत हनुवंत कीकर है। द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन 62, स्वामी दयानंद सरस्वती के सुप्रसिद्ध ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश का प्रकाशन कहाँ हुआ था? कहां पर? उदयपुर के अंदर हुआ था। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तिरसठ देखिए, राजस्थानी ग्रंथ वेली कृष्ण रुक्मणी री, वेली कृष्ण रुक्मणी री का लेखक कौन है? पातल और पीतल के अंदर आपने पढ़ा होगा, पातल का आदेश किसको है, पीतल का किसको है, तो वो चीज यहां पर आपको देखनी है। और यहां पर आपको दिया गया कि वेली कृष्ण रुक्मणी री का लेखक कौन है, तो कौन है मित्रों वेली कृष्ण रुक्मणी रा लेखक? कमेंट करके बता दीजिए एक बार, इंपॉर्टेंट आपके लिए। आगे मैं बता दूंगा, आपको तो यही बताना है वेली कृष्ण रुक्मणी रहे लेखक कौन है दोस्तों, जिनको डिंगल भाषा के अंदर कहा जाता है पीतल। पातल और पीतल के अंदर पीतल है कौन? पृथ्वीराज राठौड़ है। ए ऑप्शन सही रहेगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर चौसठ देखिए, राव जैतसी छंद किस भाषा में लिखी गई है? डिंगल भाषा के अंदर। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, सूर्यमल मिश्रण का जन्म कहां पर हुआ था? बूंदी के अंदर हुआ था। कहां पर? बूंदी के अंदर। शायद मैंने बताया नहीं है, सूर्यमल मिश्रण है वो बूंदी में इनका जन्म हुआ। और बूंदी के जो महाराव थे राम सिंह, उनके क्या थे? दरबारी कवि थे ये। नेक्स्ट, अब आ रहे हमारे आपके भाषा से रिलेटेड टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। ये भी जो क्वेश्चन आएंगे वो हर एक क्वेश्चन आपके लिए क्या रहेगा? इंपॉर्टेंट ही रहेगा दोस्तों। राजस्थान के सर्वाधिक क्षेत्र पर बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? सर्वाधिक क्षेत्र पर राजस्थान में मारवाड़ी भाषा बोली जाती है। द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन सड़सठ, कौन सी बोली पश्चिमी हिंदी व राजस्थान के बीच समन्वय का कार्य करता है? कौन सी बोली कार्य करती है? मेवाती बोली। द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, दक्षिणी पूर्वी राजस्थान की बोली है। दक्षिण पूर्वी राजस्थान की बोली कौन सी बोली? मालवी बोली। द ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 69 है, सोरठा छंद और मांड, सोरठा छंद और मांड राग जिस बोली की शिल्पगत विशेषताएं हैं वह बोली है कौन सी की है? ये मारवाड़ी की है। ऑप्शन दस सही रहेगा। क्वेश्चन सेवेंटी देखिए, सत्तर नंबर है, सीताराम लालस जिन्होंने राजस्थानी शब्दकोश तैयार किया का संबंध राजस्थान के किस जिले से है? इनका संबंध किस जिले से है मित्रों? जोधपुर जिले से है। ऑप्शन बी यहां पे सही रहेगा आपका, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है ये आपके लिए।
क्वेश्चन नंबर 71 है, पूर्वी राजस्थान के मध्य पूर्व भाग की प्रधान बोली, जो पूर्वी राजस्थान है उसके मध्य हुए पूर्व भाग की जो मुख्य बोली है वो कौन सी है? मध्य पूर्वी राजस्थान। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए ये, जो यहां की बोली है ये पूछा गया आपको। यहां पर जयपुर के आसपास की बोली पूछी गई है, तो जयपुर के आसपास कौन सी है? ढूंढाड़ी बोली। द ऑप्शन यहां पे आपका सही रहेगा। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 72 है, राजस्थान की मूल भाषा कौन सी है? राजस्थान की मूल भाषा आपको पूछी गई है कि राजस्थान की मूल भाषा है वो कौन सी है दोस्तों? राजस्थानी। द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 73 है, संत दादू दयाल ने अपनी साहित्यिक रचनाएं वो कौन सी भाषा में लिखी? दादू दयाल ने अपनी साहित्यिक रचनाएं किस भाषा के अंदर लिखी थी मित्रों? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। किस भाषा में लिखी? ढूंढाड़ी भाषा के अंदर। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन 74 है, राजस्थानी भाषा का उत्पत्ति काल। राजस्थानी भाषा है इसका उत्पत्ति काल कौन सा माना जाता है? कौन सा काल माना जाता है? 12वीं शताब्दी का अंतिम चरण, 12वीं शताब्दी का अंतिम चरण माना जाता है दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 75 है, राजस्थान की निम्नलिखित बोली में से कौन सी उसकी उपबोली से सुमेलित नहीं है मित्रों? अब देखिए राजस्थानी की कौन सी बोली है जो उसकी उपबोली से सुमेलित नहीं है, यह आपको यहां पर बताना है। सबसे पहले दी गई है आपको मारवाड़ी, मारवाड़ी की राठी, क्या सही है मित्रों? मारवाड़ी की राठी सही है। अगली है ढूंढाड़ी, ढूंढाड़ी की दी गई है आपको नागरचोल, क्या ढूंढाड़ी की नागरचोल है मित्रों? नहीं है मित्रों, ढूंढाड़ी की नागरचोल नहीं है। यहां पर यह आपका गलत हो रहा है, नागरचाल यह गलत है दोस्तों। मेवाती की खेराड़ी, मालवी की राजावाटी, यह सही है आपका, तो यहां पे आपका सही रहेगा ब ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है आपका 76, राजस्थान की बोली एवं उनके प्रचलन क्षेत्रों के संबंध में निम्नलिखित में से गलत युग्म को पहचानिए। बोली और उसका जो प्रचलन क्षेत्र है उनमें से जो गलत युग्म है वो आपको क्या करना है, यहां पर पहचानना है दोस्तों। तो देखिए पहचानिए, यहाँ पे ढूंढाड़ी बोली है वो जयपुर, दौसा, किशनगढ़, टोंक यहाँ पर बोली जाती है, सही है। हाड़ौती, कोटा, बारा, बूंदी, झालावाड़ सही है। बागड़ी, अजमेर, नागौर, चित्तौड़गढ़, क्या बागड़ी यहाँ पर बोली जाती है मित्रों? बागड़ी बोली नहीं बोली जाती, बागड़ी डूंगरपुर बांसवाड़ा में बोली जाती है, तो यह गलत है आपका, सही ऑप्शन यहाँ पे सही है। मेवाती अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर, मेवाती आपकी सही है। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, अलवर जिले के प्रतापगढ़, अजबगढ़, थानागाजी, बलदेवगढ़ में बोली जाने वाली बोली कौन सी बोली? कठेर मेवाती बोली। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन 78 है, राजस्थान के राजकीय विभागों में केवल हिंदी भाषा व देवनागरी की रबर की मोहरों का उपयोग कब अनिवार्य किया गया था? सन उन्नीस सौ छिहत्तर के अंदर। सही ऑप्शन सही रहेगा आपका। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 79 है, राजस्थान में बोलियों का वैज्ञानिक अध्ययन करने वाला विद्वान कौन है मित्रों? बोलियां हैं राजस्थान की, इनका वैज्ञानिक अध्ययन करने वाला कौन है दोस्तों? जॉर्ज ग्रियर्सन है, G A Grierson. Important question दोस्तों, वैज्ञानिक अध्ययन से संबंधित जो ग्रंथ है इनका ग्रियर्सन का, वो कौन सा है मित्रों? The linguistic survey of India, the language linguistic survey of India volume nine part two के अंदर बोलियों का जो वर्गीकरण है वो प्रस्तुत किया गया है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, अस्सी नंबर है आपका, सुमेलित कीजिए बोली और उसका क्षेत्र आपको है वो करना है सुमेलित। यहां पर पहले दिए गई है मेवाती या अहीरवाटी। मेवाती अहीरवाटी ये किस क्षेत्र में बोली जाती है? यहां पर देखिए मेवाती अहीरवाटी है, कहां पर बोली जाती है? मेवात, जो मेवाती है ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये मेवाती अहीरवाटी उत्तरी पूर्वी राजस्थान के अंदर बोली जाती है क्या? सही है मित्रों, ऑप्शन ए यहां पे देखिए एक का एक। निमाड़ी, निमाड़ी कहां पर बोली जाती है? निमाड़ी बोली जाती है दक्षिणी राजस्थान में। रागड़ी, रागड़ी और सोंदवाड़ी, रागड़ी और सोंदवाड़ी है ये कहां पर बोली जाती है? दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में। मारवाड़ी व मेवाड़ी पश्चिमी राजस्थान के अंदर। क्या सही है मित्रों ये? मेवाड़ी, मारवाड़ी पश्चिमी राजस्थान और दक्षिणी राजस्थान का लगभग। यहां पर जो आपको कूट दिया गया है उसके अंदर सही क्रम नहीं दिया गया है, तो यह ना सोचे कि यहां पर आपका गलत हो रहा है, कुछ कूट में टाइपिंग मिस्टेक है यहाँ पे। ओ ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, रागड़ी बोली निम्न में से कौन सी बोलियों का मिश्रण है? रागड़ी किन किन का मिश्रण है मित्रों? रागड़ी है जो आपके मिश्रण है वो किन किन का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है ये। मारवाड़ी व मालवी का, मारवाड़ी तथा मालवी का मिश्रण है रागड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 82 है, मेवाती बोली किस क्षेत्र में बोली जाती है?
मेवाती बोली, मेवाती बोली जाती है अलवर, भरतपुर, धौलपुर क्षेत्र के अंदर। क्वेश्चन 83 है, निम्न में से किस जिले में सामान्यतः मेवाड़ी नहीं बोली जाती? मेवाड़ी सामान्यतः किस जिले में नहीं बोली जाती? उदयपुर में बोली जाती है मेवाड़ी, पाली में नहीं बोली जाती, भीलवाड़ा चित्तौड़ में बोली जाती है। ब ऑप्शन सही यहां पर आपका रहेगा दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है ये आपके लिए। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है आपका 84, निम्न में से ढूंढाड़ी बोली की उपबोली नहीं है। ढूंढाड़ी बोली है उसकी उपबोली कौन सी नहीं है मित्रों? ढूंढाड़ी की उपबोली तोरावाटी, देवड़ावाटी, चौरासी और राजावाटी, कौन सी नहीं है? देवड़ावाटी। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 85, राजस्थान की भाषा के लिए सर्वप्रथम राजस्थानी शब्द का प्रयोग किसने किया था? राजस्थानी शब्द का प्रयोग किया था जॉर्ज ग्रियर्सन ने सबसे पहले। राजस्थानी जो भाषा है, राजस्थान की भाषा, उसके लिए राजस्थानी शब्द किसने किया था? जॉर्ज ग्रियर्सन ने किया था 1907-8 के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजस्थान के किन जिलों में पंजाबी बोली बोली जाती है? हनुमानगढ़, गंगानगर के अंदर। हनुमानगढ़, गंगानगर में। क्वेश्चन सत्यासी, चौरासी बोली जिस क्षेत्र में प्रचलित है? चौरासी बोली कहां पर है? जयपुर, टोंक के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाड़ौती बोली राजस्थान के जिस क्षेत्र में प्राय नहीं बोली जाती? किस क्षेत्र में नहीं बोली जाती है हाड़ौती बोली दोस्तों? भरतपुर के अंदर नहीं बोली जाती। झालावाड़, कोटा, बूंदी यहां पर बोली जाती है। ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन 89, निम्नांकित में से कौन सी बोली मारवाड़ी और मालवी का मिश्रण मानी जाती है? मारवाड़ी व मालवी का मिश्रण कौन सी बोली? रांगड़ी है आपकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवड़ावाटी बोली किस क्षेत्र में बोली जाती है? देवड़ावाटी सिरोही क्षेत्र के अंदर बोली जाती है ये। क्वेश्चन 91 है, शेखावाटी बोली किस क्षेत्र में? सीकर, चूरू, झुंझुनू तीनों में उक्त सभी। The option सही रहेगा। क्वेश्चन 92 है, वागड़ी बोली किस क्षेत्र में बोली जाती है? वागड़ी कहां पर? डूंगरपुर, बांसवाड़ा के अंदर। ऑप्शन सही रहेगा। 93 क्वेश्चन देखिए, राजस्थानी भाषा का स्वतंत्र रूप में विश्लेषण किसने प्रस्तुत किया था? राजस्थानी भाषा का स्वतंत्र रूप में किसने किया था? जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन ने किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका। क्वेश्चन नंबर 94 है, निम्न में से कौन सी मारवाड़ी की उपबोली नहीं है? बीकानेरी, नागरचोल, जोधपुरी, थली। कौन सी नहीं है मित्रों? सिंपल सा क्वेश्चन है, नागरचोल नहीं है। ब ऑप्शन यहाँ पे सही आपका रहेगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन पंचानवे, राजस्थान की बोली व क्षेत्र के संबंध को ध्यान में रखते हुए निम्नलिखित में से जो गलत युग्म है उसको आपको यहां पर पहचानना है। टोंक में ढूंढाड़ी है, पाली में क्या वागड़ी है मित्रों?
पाली में वागड़ी नहीं बोली जाती, गलत है ये आपका। बारह में हाड़ौती, करौली में मेवाती सही है, ब ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 96 है, किस जिले में गोडवाड़ी बोली बोली जाती है? गोडवाड़ी बोली, गोडवाड़ी बोली कहां पर बोली जाती है? पाली और जालोर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठवीं शताब्दी के कुवलयमाला नामक ग्रंथ में भारत की 18 देसी भाषाओं में मारवाड़ की भाषा किस नाम से व्यक्त की गई है? 18 देसी भाषाओं का वर्णन किया गया है, जिसमें मारवाड़ या जो पश्चिमी राजस्थान है उसकी भाषा बताई गई है मरुवाणी। कौन सी बताई गई है? मरु भाषा या मरुवाणी। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 98 है, निम्न में से कौन सी ढूंढाड़ी की उपबोली नहीं है? ढूंढाड़ी की उपबोली कौन सी नहीं है मित्रों? तोरावाटी, राजावाटी, नागरचोल, राठी। कौन सी नहीं है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, राठी नहीं है। द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन 99 है, निम्नलिखित में से किस बोली पर मालवी, मालवी का शक्तिशाली प्रभाव है? मालवी का शक्तिशाली प्रभाव मिलेगा आपको ढूंढाड़ी बोली पर। किस पर? ढूंढाड़ी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजपूत काल में राजस्थान की लिपि, राजपूत काल में राजस्थान की लिपि कौन सी थी? मुंडिया लिपि थी। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 101 है, बोली जिसमें सुंदरदास यानी दादू पंत का साहित्य प्राप्त होता है। बोली जिसके अंदर सुंदरदास दादू पंत है उसका साहित्य मिलता है, वो कौन सी बोली है? ढूंढाड़ी बोली है। स ऑप्शन सही रहेगा। तो ये थे 101 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन rajasthan की भाषा व साहित्य से रिलेटेड। एक बार जिस भी क्वेश्चन में डाउट है वो कमेंट कर दें, वीडियो को लाइक शेयर और जो नए साथी है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। कैसी लगी आपको ये क्लास कमेंट करके जरूर बताएं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।